हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज के इस video में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एक ब्लॉग या फिर वेबसाइट बना रहे हैं तो अपनी वेबसाइट के लिए आपको एक डोनेम चाहिए होता है, जो कि सही डोनेम आप किस तरीके से पता कर सकते हैं, या इसी के साथ में आप डोनेम क्या रखें, आपके मन में ये कन्फ्यूजन है कि ये हमें मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो इस चीज़ का आप किस तरीके से पता लगा सकते हैं। इसी के साथ में वो जो भी आप डोनेम यहाँ पर सिलेक्ट कर रहे हैं क्या वो सही है कि नहीं है, तो इस चीज़ का हम किस तरीके से पता कर सकते हैं। तो चलिए video शुरू करते हैं। अगर आप अपनी वेबसाइट या फिर ब्लॉग शुरू करना चाह रहे हैं तो इस चीज़ के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो हम यहाँ पर सर्च बार में लिखेंगे लीन domain name search. मोबाइल में या फिर अपने लैपटॉप पीसी में आपको यहाँ पर सर्च करना है लीन domain name search, ठीक है। इस तरीके से आपको यहाँ पर लिख देना है। स्पेलिंग आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसी तरीके से आपको यहाँ पर लिखना है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर लिखकर सिंपली सर्च कर देता हूँ। ये वेबसाइट आपके सामने आ जाएगी। ये वेबसाइट बहुत ही ज़्यादा कमाल की है, ठीक है। तो मैं चलिए इसे सिंपली ओपन कर लेता हूँ। जो कि बड़े-बड़े यहाँ पर ब्लॉगर्स हैं, जो भी वेबसाइट यहाँ पर बनाते हैं तो वो यहीं से ही नाम को चेक करते हैं, ठीक है। कहने का मतलब है यहीं से ही नाम को देखते हैं, ठीक है। तो चलिए, जैसे कि आप किस नेम से यहाँ पर रखना चाहते हैं अपनी वेबसाइट का, यानी कि डू नेम आप किस नेम से यहाँ पर लेना चाहते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर मैं डाल देता हूँ प्रेम शंकर, यानी कि मैं अपना ही नाम डाल देता हूँ यहाँ पर P R E S H A N K A R, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर ये स्पेस है, ठीक है। काफ़ी लोग इस तरीके से सर्च करते हैं तो आपको यहाँ पर स्पेस नहीं देना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर सर्च बार का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक कर देते हैं तो आपके सामने यहाँ पर बहुत तरीके के यहाँ पर आपको डू नेम देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि अभी हमें कुछ सेकंड यहाँ पर वेट कर लेना है। सबसे पहली बात तो ये एकदम फ्री है, ठीक है, यानी कि आप यहाँ पर फ्री चेक कर सकते हैं। उसके बाद में आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है जैसे कि प्रेम शंकर डॉट कॉम, ठीक है। कहने का मतलब है प्रेम शंकर डॉट कॉम हमें नहीं मिल सकता है, ये पहले ही किसी ने यहाँ पर ले रखा है, जैसे कि अभी आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। अगर मैं इसे यहाँ पर, जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ अपना नाम, अभी मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ, ठीक है, हटा देता हूँ। उसके बाद में यहाँ पर हम सर्च करते हैं तो इस नाम से पहले ही किसी ने यहाँ पर यानी कि वेबसाइट बना रखी है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब है इस नेम से देख सकते हैं पहले ही किसी ने ये वेबसाइट बना रखी है। इसी के साथ में अगर हम यहाँ पर जैसे कि प्रेम शंकर ब्लॉग है, इसे हम यहाँ पर सर्च करते हैं तो यहाँ पर ये कुछ भी नहीं आएगा, ठीक है, यानी कि एक पेज आ जाएगा खाली बेफालतू का, कुछ भी नहीं आएगा, यहाँ पर कुछ भी देखने को हमें नहीं मिलेगा। जैसे कि ये है, हम इसे एंटर कर देते हैं यहाँ पर, ठीक है। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। तो ये बिल्कुल यानी कि ये अभी ये डोनेम किसी ने नहीं लिया है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर डोनेम एक सिलेक्ट कर सकते हैं और आप अपने हिसाब से यहाँ पर दे सकते हैं, जैसे कि माई प्रेम शंकर ये मिल जाएगा हमें, ठीक है। और यहाँ पर हम डॉट कॉम भी ले सकते हैं या फिर ब्लॉग भी लगा सकते हैं, डॉट ब्लॉग, ठीक है। इसी के साथ में इन भी हम लगा कर देख सकते हैं, ये सर्च करके देख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ से एक आइडिया ले सकते हैं और अपने हिसाब से यहाँ पर रख सकते हैं, जैसे कि प्रो प्रेम शंकर मार्केटिंग, इसी के साथ में स्मार्ट प्रेम शंकर, ठीक है। तो इस चीज़ के बारे में आप यहाँ पर एक आइडिया ले सकते हैं और इस चीज़ के बारे में जान सकते हैं। इसी के साथ में अब हम बात कर लेते हैं, यानी कि अगर हम कोई भी एग्जाम्पल के तौर पर मैं यहाँ पर ये ले लेता हूँ, जैसे कि ये ब्लॉग, ठीक है। एक मैं यहाँ पर ब्लॉग ले लेता हूँ, तो मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ पर कॉपी करने के बाद में हम यहाँ पर गूगल में जाएंगे और हम यहाँ पर लिखेंगे लुखल डॉट कॉम, ठीक है। जैसे कि एल डबल ओ और यानी कि के के और एल ई लुखा डॉट कॉम, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ डॉट कॉम, ठीक है। उसके बाद में हम यहाँ पर एंटर कर देंगे। तो ये वेबसाइट क्या काम करती है, जैसे कि अगर आपने यहाँ पर कोई भी डोनेम यानी कि खरीद रहे हैं और उस डोनेम को आपको पसंद आ जाता है तो आप यहाँ पर सर्च करके देख सकते हैं, यानी कि वो डोनेम आप यहाँ पर सर्च करके देख सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर देखे हैं पहले ही, तो इसीलिए मुझे इस बारे इस चीज़ के बारे में पता है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर जैसे कि लिख दिया प्रेम शंकर ब्लॉग और मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ। तो हालांकि यहाँ पर ये यानी कि ज़्यादा नहीं देता है कि आप ज़्यादा बार यहाँ पर सर्च करके नहीं देख सकते हैं, सिर्फ पंद्रह बार सर्च करके देख सकते हैं, ठीक है। और उसके बारे में आप जानकारी ले सकते हैं। और ये बिल्कुल एकदम फ्री वेबसाइट है और आप इसमें डेली के इतनी ही बार देख सकते हैं, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ, सर्च करने के बाद में अब हमारे सामने कुछ इस तरीके से यहाँ पर आ जाएगा और उसके बाद में हम यहाँ पर ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे कि जो लेवल से स्पैम है, यानी कि ये किसी भी तरीके का डोनेम यानी कि किसी भी तरीके का खराब नहीं है, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, अगर आप इस डोनेम को यहाँ पर खरीदना चाहते हैं या फिर लेना चाहते हैं तो आप इसे ले सकते हैं, ठीक है। इसी के साथ मैं आपको यहाँ पर और भी डोनेम दिखा देता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ से इसे पहले तो ऐड को यहाँ से हटा देता हूँ इसे, ठीक है। उसके बाद में हम यहाँ पर सर्च करते हैं और भी कई सारे डोनेम, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर हम मान लेते हैं ये है प्रेम शंकर माई, यानी कि माई प्रेम शंकर, ठीक है, डॉट कॉम, ठीक है। तो मैं इसे यहाँ पर कॉपी करूँगा और मैं यहाँ पर पेस्ट करूँगा इसे अभी, ठीक है। मैं यहाँ से क्लोज कर देता हूँ। उसके बाद में हम यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं, सॉरी पेस्ट। उसके बाद में डॉट कॉम मैं यहाँ पर लगा देता हूँ, डॉट कॉम।
उसके बाद में हम यहाँ पर सर्च पर सिंपली क्लिक करेंगे और उसके बाद में हमें यहाँ पर ये रिजल्ट दिखा देगा, यानी कि ये है यानी कि बिल्कुल जीरो, यानी कि जीरो परसेंट यानी कि वेस्ट जो कि आप इसे ले सकते हैं, ठीक है। यानी कि यहाँ पर जो एरर वगैरह है वो लोडिंग यहाँ पर हो सकता है, देख सकते हैं जो स्पैम है इसका बिल्कुल जीरो है। और एग्जाम्पल के तौर पर हम मान लेते हैं जैसे कि कोई भी हम वेबसाइट ले लेते हैं, ठीक है, जैसे कि वो हमारी थी प्रेम शंकर डॉट कॉम, ठीक है, तो हम यहाँ पर डाल देते हैं प्रेम शंकर डॉट कॉम, ठीक है, ये है जैसे कि ये वाली वेबसाइट, तो यानी कि इस नेम को किसी ने ले रखा है, ठीक है। तो हम इस पर सिंपली सर्च पर सिंपली क्लिक करते हैं। अब इसके बारे में बता देगा किसी भी तरीके का वो कोई भी स्पैम करता हुआ, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आखिर कितना यहाँ पर स्पैम हो रहा है, यानी कि ये वेबसाइट वाला है जिसने भी ये नेम से यहाँ पर लिया है ये do name, ठीक है, तो वो यहाँ पर ब्लॉग या वेबसाइट चला रहा है, तो कहने का मतलब उसका जो चौबीस परसेंट यहाँ पर ये स्पैम दिखा रहा है। अब वो कहाँ कहाँ दिखा रहा है, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं लिंक है, कंटेंट है, यूआरएल है, ठीक है, तो ये यहाँ यहाँ दिखा रहा है। अब एग्जाम्पल के तौर पर हम बात कर लेते हैं गूगल, ठीक है, तो गूगल भी काफ़ी बड़ा प्लेटफॉर्म है जो कि आप जानते हैं दुनिया भर के काम गूगल पर ही हो रहा है। तो चलिए आज हम उसी के ही बारे में जान लेते हैं। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ गूगल और डॉट कॉम। उसके बाद में हम यहाँ पर सर्च करते हैं। सर्च करने के बाद में अब यहाँ पर ये गूगल के बारे में बता देगा, जैसे कि ये गूगल वेबसाइट है और यहाँ पर उनतालीस परसेंट तक यहाँ पर जो कि स्पैम दिखा रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या-क्या है, जैसे कि एक्सटर्नल लिंक है जो कि देख सकते हैं, और यूआरएल है यहाँ पर, टैग वगैरह जो कि गूगल है, इसी के साथ में कंटेंट से रिलेटेड, और यहाँ पर कुछ वेबसाइट, ठीक है, तो इनसे रिलेटेड यहाँ पर कुछ स्पैम ये दिखा रहा है। तो इस तरीके से आप इस चीज के बारे में भी पता कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने जाना, अगर आप एक न्यू ब्लॉग स्टार्ट कर रहे हैं या फिर वेबसाइट स्टार्ट कर रहे हैं तो अपने जो do name को है किस तरीके से आप यहाँ पर पसंद कर सकते हैं, जो कि आप यहाँ से चेक कर सकते हैं कि आखिर हमें कौन सा लेना चाहिए और अपना यानी कि किस निच पर हम काम करना चाहते हैं, ठीक है, तो उसी हिसाब से आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद में आप उस do name के बारे में जानकारी ले सकते हैं कि आखिर वो do name सही है कि नहीं है, क्या किसी भी तरीके का स्पैम तो नहीं है, क्योंकि इस चीज़ के बारे में आपको पता होना ही चाहिए, वरना आपका जो एडसेंस का जो अप्रूव्ड है वो नहीं मिल पाता है। यानी कि जब भी आप एडसेंस के लिए अप्लाई करते हैं, यानी कि ऐड लगवाने के लिए, तो वो आपको वहां पर नहीं मिल पाता है। तो इस चीज़ को, इस चीज़ को आपको जानना चाहिए, तभी आपको यहाँ पर do name को सिलेक्ट करना चाहिए।